प्रमान जी आज भी जीवित हैं और इसका प्रमान मिलता है मतंग कबीले के लोगों से भगवान श्रीराम के बैकूंड प्रस्थान करने के बाद बजरंग बली दक्षन की पहाड़ियों की तरफ चले गए वहाँ पर उनकी मुलाकात हुई मतंग कबीले के लोगों से मतंग कबीले के लोगों ने वहाँ पर बजरंग बली का बहुत आदर सतकार किया बजरंग बली ने प्रसंद होकर उन्हें वर्दान दिया कि मैं हर 41 साल में तुम लोगों के पास आऊंगा और तुमारी आने वाली पीडियों को जीवन का ब्रह्म ग्यान प्रदान करूंगा तब से लेकर आज तक बजरंग बली हर 41 साल में उस कबीले के लोगों को दर्शन देते हैं और नैतिकता का ब्रह्म ग्यान प्रदान करते हैं प्रटिन बात यह है कि वो कभीले के लोग हम जैसे लोगों से पूरी तरह से कट कर रहते हैं। उनकी बोल चाल, उनकी लिखावट, सब कुछ हम लोगों से बहुत अलग है। हाला कि उन लोगों ने एक ऐसी किताब को मेंटेन करके रखा है जिसमें बजरंग बली से मिलने की सारी जानकारी इस पर्श ट्रूप से लिखी हुई है। लेकिन अफसूस काफी जादा शोध हुए। अफसूसित कुछ हुए। झाल, जल, झाल, पुझ सारी जादा लिखी हुए। आप प्रज़ चाहिए। किया पूलाऊ में खजका थूख सकते बख़ा है जाए जा हुआ है बार बार दिन ये आए हलवा पुरी होती है पानी पुरी भी होती है पर यार ये नीम पुरी क्यों नहीं होती है वार बार बार पुरी होती है झाल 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 क्षेच्ट कि लो झाल झाल